दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे कंप्लीट होने के बाद हमारा YouTube channel monetization के लिए रेडी हो जाता है और आप बड़े खुशी के साथ अपने YouTube channel को अप्लाई करते हो मोनेटाइजेशन के लिए। और उसके बाद पहला सेटअप तो क्लियर हो जाता है, उसके बाद सेकंड जो स्टेप होता है एडसेंस का वो भी आपका क्लियर हो जाता है। लेकिन जब आपका फाइनल रिव्यू होता है यानी कि तीसरा जो सेटअप होता है वो रिव्यू में जाता है, तो किसी कारणवश वो आपका जब रिजेक्ट हो जाता है तो भाई आप बहुत पछताते हो। सो गाइस अगर आपका भी वॉच टाइम कंप्लीट हो चुका है और अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि भाई काफी लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि मेरा 4000 घंटा कंप्लीट हो गया है, 1000 सब्सक्राइबर भी हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, तो भाई अब हम अप्लाई करें, शायद मेरा चैनल में कोई कमी ना हो, इसलिए मोनेटाइजेशन के लिए रिजेक्ट ना हो जाए। तो आज मैं आपको 5 ऐसी गलतियां बताऊंगा जो हर क्रिएटर, कॉमन क्रिएटर करता है। जो नया क्रिएटर होगा ना वो ये गलतियां जरूर करता है। तो गाइस आप ये 5 गलतियां मत करना। अगर आप ये 5 गलतियां करते हो तो आपका YouTube channel कभी भी मोनेटाइज नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा, बाद में आप पछताओगे। ऊपर से YouTube की पॉलिसी आ चुकी है कि भाई आपको सिर्फ एक चांस मिलता है, उसके बाद आपको 30 दिन के लिए अप्लाई करना पड़ता है। अगर आपका रिजेक्ट हो जाएगा फिर 90 दिनों तक आप घिसते रह जाओगे YouTube पे, आपका YouTube channel monetise नहीं होगा। तो गाइस वो कौन सी 5 गलतियां जो आपको नहीं करनी है, तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से यही कहूंगा कि गाइस अगर आप हमारे YouTube channel पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि ऐसी ही वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। आपको यहाँ पे सामने मेरा मोबाइल नजर आ रहा होगा, तो आपको क्या करना, ब्राउजर में चले जाना, then आपको YouTube हेल्प पे सर्च कर लेना YouTube channel monetization की पॉलिसी। आपको ये यहाँ पे ध्यान नहीं देना क्या लिखा है। तो उसके बाद आपको क्या करना है कि स्क्रॉल डाउन कर देना है, what we check when we review your channel, यानी कि YouTube आपके चैनल में क्या चेक करता है जब आपका चैनल मोनेटाइजेशन के लिए रेडी हो जाता है। गाइस ध्यान से देखना, यहाँ पे 5 गलतियां हैं जो आप करते हो। पहले तो मेन थीम, आपके चैनल का थीम क्या है, जैसे कि आपको कौन सी कैटेगरी में वीडियो बना रहे हो। जैसे कि मैं टेक चैनल में वीडियो बना रहा हूं, तो अगर भाई काफी लोग क्या करते हैं कि टेक कैटेगरी भी बना लेते हैं, व्लॉगिंग भी करना स्टार्ट कर देते हैं, उसी में सॉन्ग डाल रहे हैं, मिक्स कंटेंट कर देते हैं, जिससे कि भाई आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मोस्ट व्यूड वीडियोस, आपकी जिसके ज्यादा व्यूज आते हैं ना, सपोज आपकी कोई वीडियो ऐसी है जिसपे कॉपीराइट क्लेम है या फिर किसी और की रीयूज कंटेंट है, उस पे व्यूज आए हैं। सपोज करो आपका 4000 घंटा उसी वीडियो में केवल एक ही वीडियो में कंप्लीट हुआ है, अगर वो चेक करेंगे तो ये वीडियो पहले चेक करेंगे जिसपे ज्यादा व्यूज आए हुए हैं। भाई अगर आपके 1 मिलियन व्यूज आ गए हैं, सपोज करिए आपके 8-10 या 1000 घंटे कंप्लीट हो गए हैं, वो रीयूज कंटेंट है, तो भाई आपने देखा होगा जब आप अप्लाई करोगे तो रीयूज कंटेंट आ जाएगा। अगर आपकी वीडियो सही होगी तो भी आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। अगर आपका चैनल ना मोनेटाइज हुआ तो इसका मतलब आपने कहीं ना कहीं से वो वीडियो को अपलोड किया है डाउनलोड करके। उसके बाद यहाँ पे तीसरी जो गलती आप करते हो, न्यूएस्ट वीडियोस। काफी लोग क्या करते हैं कि भाई फेयर यूज करते हैं, फेयर यूज के चक्कर में उन्हें पता नहीं होता कि फेयर यूज कितना करना है, वो रीयूज वीडियोस अपलोड कर देते हैं। क्योंकि मिनिमम 5 वीडियोस तो होनी चाहिए गाइस, तभी आपका चैनल मोनेटाइज होगा। और एक वीडियो आपकी वायरल हो चुकी है जिसपे वॉच ओवर कंप्लीट हो गया, और दूसरी वीडियो चाहे आपकी दो व्यूज आए हैं, 10 व्यूज आए हैं, 50 व्यूज आए हैं, 4 वीडियोस जो दूसरी रह गई है नई वाली, अगर वो रीयूज होंगी और दूसरी वीडियो रीयूज नहीं होगी जिसपे वॉच टाइम आ गया वो रीयूज नहीं है मान लीजिए, और अगर आपने 4 वीडियोस अपलोड कर दिया और उनमें से एक वीडियो भी आपकी रीयूज हुई ना, तो भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा गाइस। तो youtube बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हो रहा है, इसे ध्यान से देख लेना जो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो biggest proportions of watch time. तो सबसे पहले आपके ऑल ओवर चैनल को भी चेक किया जाता है कि भाई आपका वॉच ओवर आया कैसे है, किस सोर्स से आया। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि भाई आपने देखा होगा एक्सटर्नल व्यूज आ जाते हैं, या फिर आप देखते हो कि भाई थर्ड पार्टी टूल से आ जाते हैं। तो जो भी यहाँ पे आपको वॉच टाइम आता है ना, वो आपके YouTube channel पे छप जाता है कि भाई आपका वॉच टाइम आया कहाँ से है, तो ये सब कुछ पता लग जाता है। जैसे कि मैं आपको वॉच टाइम प्रोवाइड करवाता हूँ, मेरा तो ओरिजिनल है youtube की तरफ से होता है, और काफी लोग क्या करते हैं पैनल से दे देते हैं, जिनका चैनल भी काफी टाइम मैंने देखा कि काफी बारी देखा फ्रीज हो जाता है या फिर मोनेटाइज नहीं होता। तो भाई जो आखिरी गलती आप पांचवी गलती करते हो, वो गलती है video meta data including title, descriptions और थंबनेल्स। अब भाई आपको मैं यहाँ पे अच्छे से समझाता हूँ कि टाइटल, थंबनेल और ये डिस्क्रिप्शन, इसको बहुत ही ध्यान से आपने देखना है भाई। थंबनेल और टाइटल, जो आपने टाइटल में लिखा है वो थंबनेल में भी डालना होता है आपको, और डिस्क्रिप्शन में आपको कॉमे वाले टैग नहीं डालने होते। सपोज मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करता हूँ कि आपने कंटेंट बनाया कि थंबनेल कैसे बनाए, उस पर अगर आप टाइटल देते हो कि भाई मान लीजिए ये राघव ने क्या कर दिया, सपोज मैं आपको बता रहा हूं, या फिर आपने लिख दिया कि सौरभ जोशी की न्यू वीडियो, और वीडियो में आप बता रहे हो कि भाई आप थंबनेल बनाना सिखा रहे हो और थंबनेल आपने लगा दिया किसी और चीज का थंबनेल कैसे लगाए, या फिर किसी और का, मतलब जो मिसमैच हो रहा है हर एक चीज। वैसे ऐसा कोई करता नहीं है, काफी लोग क्या करते हैं कि मिसलीडिंग करते हैं। मिसलीडिंग कैसे होता है कि अंदर कुछ और है, जैसे कि क्लिक बीट जिसे हम बोल देते हैं, अंदर कुछ और है, टाइटल कुछ और है, टाइटल कुछ और है, थंबनेल कुछ और है। तो भाई उस केस में क्या होता है कि आपका YouTube channel Meta data misleading के चलते डीमोनेटाइज कर दिया जाता है। और ये गलती आपके चलते हुए चैनल पे भी अगर हो जाती है तो भी आपका चैनल डिमोनेटाइज हो जाता है। आपको टाइटल थंबनेल, अगर आप थंबनेल पे लिखा है कि थंबनेल कैसे बनाएं, तो भाई आपको टाइटल भी वही देना, उससे रिलेटेड थंबनेल टैग्स भी देने हैं, उसके रिलेटेड आपको डिस्क्रिप्शन में भी कुछ एक्स्ट्रा टैग्स दे देने हैं जो सर्चिंग इंटरेस्टिंग जो भी हो आपका हो, ताकि आपका SEO अच्छे से हो सके। सो गाइस I hope कि आपको समझ लग चुका होगा कि आपको ये 5 गलतियां नहीं करनी है आज की डेट में। भाई अगर आप एक भी गलती कर दोगे ना तो आपको 90 दिन के लिए रोना पड़ सकता है भाई। आपका 90 दिनों के लिए चैनल डिमोनेटाइज हो जाएगा और आपके पास कोई भी हल नहीं होगा, इवन कि मैं भी आपकी कोई हेल्प नहीं कर पाऊंगा। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही हमारे youtube channel पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना भाई, क्योंकि काफी लोग मेरी वीडियो को देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में। जय हिंद।